Jaipur के मानसरोवर में सावन महीने में श्री श्याम सेवा संघ समिति के तत्वावधान में महारुद्र पाठों का आयोजन किया गया, जहां श्री श्याम सेवा संघ के अध्यक्ष विमल सोनी ने बताया कि समिति का 6 नवंबर को होने जा रहे वार्षिकोत्सव को लेकर शिवलिंग की पूजा अर्चन कर रुद्र पाठों का आयोजन किया गया। इस मौके पर भगवान शिव का पंचामृत सहित विभिन्न फलों के रसों से अभिषेक किया गया। इस दौरान भगवान भोलेनाथ को बेलपत्र चढ़ाए गए। श्री अवध बिहारी कुंज अयोध्या धाम के से पधारे श्री महंत गणेश दास जी महाराज ने रुद्र अभिषेक में पार्थिव शिवलिंग की महाआरती कर पूजा संपन्न कराई।
अभी इस समय श्रावण का महीना चल रहा है और श्रावण के महीने में भगवान शंकर की आराधना और भगवान शंकर का अभिषेक का बड़ा शास्त्रों में हमारे महापुरुषों ने महत्व बताया है। यद्यपि जो बारह महीने हैं, बारह महीने में कभी भी भगवान शंकर की आराधना उपासना की जा सकती है, क्योंकि भगवान शंकर तो देवादिदेव हैं, आदिदेव हैं, महादेव हैं। तो ऐसे भगवान शंकर की आराधना द्वादश महीने में कभी भी हम कर सकते हैं, पर जो श्रावण का महीना है इसका विशेष हमारे महापुरुषों ने शास्त्रों में वर्णन किया है। श्रावण के महीने में भगवान शंकर का जो अभिषेक किया जाता है, भगवान शंकर को बिल्वपत्र आदि चढ़ाकर भगवान शिव को प्रसन्न किया जाता है। इस महीने में की गई भगवान शंकर की आराधना, भगवान शंकर की उपासना सद्य फलदायी होती है। रुत द्रावयतीति रुद्रः, जो समस्त प्रकार के पाप ताप संताप सबसे मुक्त कर दें वे भगवान रुद्र हैं। और शम करोति इति कल्याणम, शम करोति कल्याणम इति शंकरः, जो साक्षात कल्याण की मूर्ति हैं, तप ज्ञान वैराग्य भक्ति की मूर्ति हैं, वे भगवान रुद्र हैं। इसलिए श्रावण का महीना वैसे भी पुण्यप्रद है, पूरी प्रकृति इस समय प्रफुल्लित है और भगवान इंद्र की कृपा विशेष रहती है। स्वयं भगवान इंद्र प्रभु का अभिषेक करते हैं और मौसम भी बड़ा अनुकूल रहता है इस समय। कावड़ भी, कावड़ यात्रा आप देखते हैं भगवान शंकर के ऊपर तीर्थों से जल लाकर भक्त लोग चढ़ाते हैं, भगवान से अपनी मनोती मांगते हैं।